बॉडीबिल्डिंग को आमतौर पे पुरुषों का खेल माना जाता है, वह भी विशेषकर भारत में जहां महिलाओं के लिए बॉडीबिल्डिंग जैसा खेल स्वीकार्य नहीं है। लेकिन इन सब के बावजूद बॉडीबिल्डिंग भारत में तेजी से बढ़ते हुए खेलों में से एक है और इसी के साथ महिलाएं भी बॉडीबिल्डिंग में अपना एक अलग मुकाम बना रही है। इस Female Bodybuilder ने भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी अपनी प्रतिभा का लोहा मरवाया है। जिम जाकर सिक्स पैक एब्स बनाने और मसल्स फुलाने वाले अक्सर सोचते होंगे कि लड़कियां यहाँ वजन कम करने आती होगी। ऐसा है तो अपनी सोच बदल लीजिए, क्योंकि आज हम बात करेंगे भारत की कुछ ऐसी ही Female Bodybuilders की। तो सबसे पहले नंबर पे आती है यसमीन मानक। चंडीगढ़ की रहने वाली Yasmin Miss India double, Miss World और मिस एशिया चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली भारत की एकमात्र महिला है और इसके अलावा उन्होंने अपना एक जिम भी खोला हुआ है। श्वेता राठौर। श्वेता राठौर भारत की पहली ऐसी महिला है जिन्होंने उज्बेकिस्तान में हुई चौरानवे एशियन चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता था। श्वेता राठौर एक भारतीय बॉडीबिल्डिंग मॉडल भी है। ये पहली महिला है जिसने भारत की तरफ से वर्ल्ड चैंपियनशिप में मेडल जीता था। इसके अलावा ये फिटनेस फिजिक 2014 में मिस वर्ल्ड रह चुकी है और 2015 में मिस एशिया भी बन चुकी है। Karuna Swami Miss India fitness physique title जीत चुकी करुणा स्वामी ने 46 एशियन बॉडीबिल्डिंग में भारत का प्रतिनिधित्व किया था और चीन में हुई स्पोर्ट्स चैंपियनशिप में भी अच्छा प्रदर्शन किया था। दिपिका चौधरी। केवल 30 साल की दिपिका चौधरी अच्छे अच्छे लोगों को बॉडी के मामले में पीछे छोड़ देती है। दीपिका भारत की पहली ऐसी महिला है जिसने अमेरिका में इंटरनेशनल फिटनेस कंपटीशन में भाग लिया और इसमें अवार्ड भी अपने नाम किया। ममोता देवी। 35 साल की ममोता देवी भारत की पहली और काफ़ी समय तक रहने वाली अकेली ऐसी महिला बनी रही जिन्होंने इंटरनेशनल कंपटीशन में मेडल जीता था। ममोता देवी ने छियानवे एशियन बॉडी बिल्डर चैंपियनशिप ने भी भारत को गोल्ड मेडल जिताया था। रेबिता देवी। रेबिता देवी एक बायोकेमिस्ट स्टूडेंट रह चुकी हैं और ममोता देवी के बाद ये दूसरी महिला थी जिसने साल 2014 में मुंबई में हुई वर्ल्ड चैंपियनशिप की बॉडीबिल्डिंग कैटेगरी में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। अश्विनी भास्कर। सिर्फ तीन साल पहले अश्विनी भास्कर एक साधारण महिला थी जो एक सामान्य जिंदगी जी रही थी और ये इंडिया की पहली कॉम्पिटिटर महिला बॉडी बिल्डर बन चुकी है। सोनाली स्वामी। सोनाली स्वामी एक सर्टिफाइड जुम्बा और बोकवा इंस्ट्रक्टर है। अपनी कड़ी मेहनत से ये साबित कर चुकी है कि बॉडीबिल्डिंग सिर्फ लड़कों का ही खेल नहीं। सोनाली के दो बच्चे भी हैं और ये बखूबी अपनी फैमिली के साथ अपने करियर को संभाल रही है।